आगामी लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस ने संगठन के पेच कसने शुरू कर दिए हैं। इसी कड़ी में राजस्थान के उदयपुर में तीन दिवसीय चिंतन शिविर का आयोजन हो रहा है। कांग्रेस ने उदयपुर चिंतन शिविर के दौरान संगठन में बदलाव के लिए कुछ बड़े फैसले किए हैं। कांग्रेस महासचिव अजय माकन ने बताया कि पार्टी एक परिवार है, एक टिकट के नियम पर पूरी तरह से एकमत है। उन्होंने सम्मेलन के बाद पार्टी में बड़े संगठनात्मक बदलाव का वादा किया। साथ ही पार्टी में अब कोई भी नेता किसी भी पद पर पांच साल से ज्यादा नहीं रहेगा। अगर ऐसे किसी व्यक्ति को किसी पद पर वापस लाया जाना हो तो उस, उसके कम से कम तीन साल का कूलिंग पीरियड अनिवार्य होगा। आप देख रहे हैं कांग्रेस के चिंतन शिविर में बड़ा फैसला लिया गया है। सोनिया गांधी जो अध्यक्ष, अंतरिम अध्यक्ष हैं कांग्रेस की, उन्होंने भी बयान दिया है। उसके बाद कांग्रेस के अंदर, पार्टी के अंदर ये बड़ा फैसला लिया गया है कि अगर पार्टी के अंदर कोई भी पद पे काम करता है तो वो पांच साल के लिए काम करेगा। और लगातार कांग्रेस का ये बड़ा फैसला आप देख रहे हैं। देश में लगातार कांग्रेस ने अपने चिंतन शिविर के दौरान बीजेपी पर भी निशाना साधा है। जहर के मंथन से अमृत निकलने की बात हो रही है कांग्रेस की। उदयपुर में ये कांग्रेस का सम्मेलन लगातार कांग्रेस के नेतृत्व को मजबूत करने का काम कर रहा है। आगामी लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस ने संगठन के पेच को कसने शुरू कर दिए हैं। इसी कड़ी में राजस्थान के उदयपुर में तीन दिवसीय चिंतन शिविर का आयोजन हो रहा है। आज पहला दिन है, दो और दिन हैं अभी बाकी, जिसमें चिंतन शिविर में अभी चर्चाएं बाकी हैं और लगातार कयास लगाए जा रहे हैं कि कुछ नया पेचीदा रुख निकल करके सामने आएगा। कांग्रेस ने उदयपुर चिंतन शिविर के दौरान संगठन में बदलाव के लिए कुछ बड़े और कड़े फैसले लिए हैं। कांग्रेस महासचिव अजय माकन ने बताया कि पार्टी एक परिवार है, एक टिकट के नियम पर पूरी तरह से एकमत है। उन्होंने सम्मेलन के बाद पार्टी में बड़े संगठनात्मक बदलाव का वादा किया और साथ ही पार्टी में अब कोई भी नेता किसी भी पद पर पांच साल से ज्यादा काम नहीं करेगा या नहीं रहेगा अपने पद पर। अगर ऐसे किसी व्यक्ति को किसी पद पर वापस लाया जाना हो तो उसे कम से कम तीन साल का कूलिंग पीरियड अनिवार्य होगा। तो ये सबसे बड़ा कांग्रेस के आज पहले दिन के चिंतन शिविर से जो, जो बैठक में, जो बातचीत में जो फैसला निकलकर सामने आया, क्योंकि ये कांग्रेस अभी उस कगार पर है, उस मोड़ पर है जिसमें कांग्रेस को मजबूत नेतृत्व की बेहद ज्यादा जरूरत है।
और जो हमारे पैनल के सजेशंस हैं वो उदयपुर डिक्लेरेशन में अडॉप्ट होने के बाद में बहुत बड़ा बदलाव आप लोग देखेंगे कि जिस तरीके से संगठन में कांग्रेस पार्टी का अलग-अलग स्तर में नीचे से लेकर के ऊपर तक आप एक बहुत बड़ा बदलाव पूरे के पूरे देश के अंदर देखेंगे।
हम लोगों का यह मानना है कि बदलते समय के साथ जो संगठन का ढांचा कांग्रेस पार्टी का है वो शायद नहीं बदला। अभी भी कांग्रेस पार्टी के संगठन का ढांचा और जो हमारे डिपार्टमेंट, जो हमारे जिस तरीके से जनरल सेक्रेटरीज और जो काम जो बांटे जाते हैं वो वही पुराने 50 साल 60 साल पुराने तरीके से हैं, उसके अंदर कोई अमूलचूल बदलाव नहीं हुआ है। हमारे डेमोक्रेसी के टूल्स, लोकतंत्र के बहुत सारे हथियार नए नए आ गए हैं, लेकिन हम लोगों ने अपने संगठन के अंदर उस तरीके से अमूलचूल जो परिवर्तन करना चाहिए वो नहीं किया।
पचहत्तर सालगिरह आज़ादी का मना रहे हैं। दूसरे तरफ संविधान के तहत काम करने का कोशिश मोदी जी, बीजेपी और उनके जो भी दोस्त लोग हैं या उनके सपोर्टर्स हैं, वो उसमें विश्वास नहीं रखते कि संविधान के तहत चले। और जो कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज हैं, एक तरफ उसको खत्म कर रहे हैं और इंस्टीट्यूशन जो इंटीग्रिटी है और ऑटोनॉमस बॉडीज की जो ताकतें थी उसको भी वो कमजोर कर रहे हैं।
उत्तर पूर्वांचल के युवा, उत्तर पूर्वांचल में जब उनको नौकरी नहीं मिलती तो वो देश।